सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको जिस औषधि के बारे में बताने वाले हैं उसका नाम है अर्शोघ्नी वटी और ये बैद्यनाथ कंपनी की तरफ से आती है। दोस्तों, इस औषधि को आप विशेष रूप से जो बवासीर के लिए ये आती है और भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और कैसे आप इसको प्रयोग करेंगे, कैसे इसको बनाया गया है, ये सभी जानकारी आपको विस्तार से बताएंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, इसमें आपको इससे संबंध पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं, ये जो पैकिंग आता है बैद्यनाथ कंपनी की तरफ से आता है और इसका जो ये पैकिंग है चालीस टैबलेट में उपलब्ध है। इसमें एक बीस टैबलेट में भी आता है और इसका जो अभी का रेट है चालीस टैबलेट का ये एक सौ सैंतालीस रुपये है, जो कि समय के अनुसार कम या ज़्यादा हो सकता है। अगर इसके कंपोजिशन की बात करें, किन किन औषधियों के मिश्रण से इसको तैयार किया गया है, तो इसमें है निम्बोली, नीम के जो मीगी होती है गिरी का इसमें प्रयोग किया जाता है। बकायन के फल की जो मीगी होती है उसका इसमें प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा खून खराबा, जिसे यूनानी भाषा में दमुले ख्वाइन के नाम से भी जानते हैं और रंग भरत के नाम से भी जानते हैं, ये इसमें लिया गया है। जो ये नीम की निम्बोली है ये सभी इसमें दो दो तोला इस्तेमाल की गई हैं। दमुले ख्वाइन इसमें दो तोला और तरणकांत जिसे हम यूनानी में कहरवा के नाम से जानते हैं वो वो इसमें प्रयोग किया गया है। इसके अलावा मणि की जो अर्क होता है, अर्क गुलाब, उसमें इसकी घुटाई करके इसकी जो बनाई हुई पिष्टी होती है एक एक तोला, उसमें इसमें रसोत मिलाकर और दारू हल्दी का जो घन सत्व होता है उसमें छः तोला ये मिलाकर इन सभी को जो है सबसे पहले निम्बोली को और बकायन की मीगी को खूब बारीक पीस लिया जाता है और पीसने के बाद इसमें बाद में फिर जो है जो ये द्रव्य हमने बताए हैं ये सभी इसमें मिला दिए जाते हैं। मिलाने के बाद इसको घोट घुटाई की जाती है और घुटाई करने के बाद जब अच्छी तरीके से इसकी घुटाई हो जाती है तो दो दो रत्ती की गोलियां इसकी बनाकर रख ली जाती है। ये इसके बनाने का तरीका होता है और इसको आप मेडिकल स्टोर से आस, बड़ी आसानी से ले सकते हैं और इसको आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर चेक करेंगे तो वहाँ भी इसका लिंक मिल जाएगा, आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं इसके गुणों के बारे में। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं इस पर लिखा हुआ भी है बवासीर में उपयोगी, लेकिन ये इसका अधूरा परिचय है। इसमें काफ़ी रोगों को ये कवर करती है और उस सभी ज़्यादातर रोगों में जो कि पेट से संबंधित होते हैं उसमें ये फ़ायदा करती है। अगर इसके और रोगों की बात करें तो ये खूनी बवासीर और बादी बवासीर ये दोनों में ही काम करती है। जिस स्थिति में जैसे जो मस्से होते हैं उनसे खून निकलता है, उस स्थिति में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और अगर आप जैसे खून नहीं निकलता, जिसे बादी बवासीर बोलते हैं, उसमें भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी औषधि है और इसके प्रभाव भी काफ़ी अच्छे हैं और जल्दी देखने को मिलते हैं। इसके साथ अगर आप अभयारिष्ट लेते हैं तो आपको बहुत जल्दी आराम होगा और काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे। अभयारिष्ट के बारे में हम पहले ही वीडियो बना चुके हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आई बटन पर भी आपको मिल जाएगा, उसे भी आप पूरा देख लीजिए। उसके बारे में हमने पूरी जानकारी उस वीडियो में बताई हुई है। इसके अलावा जो ये खूनी बवासीर है, जब तक जोर से जैसे रक्तस्राव हो रहा होता है तो भी इसका प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। और इस वटी के प्रयोग से बहुत शीघ्र रक्त बंद हो जाता है और ये जो अगर आप इसका नियमित प्रयोग करते हैं तो ये पूरी तरीके से मस्से को ठीक भी कर देता है। इसमें एक बात आपको ध्यान रखनी है, इसके साथ अगर आप अभयारिष्ट लेते हैं तो आपको जल्दी आराम होगा, क्योंकि बवासीर में और कुछ जो एनल या फिशर इस तरीके के होते हैं जो कि गुदा मार्ग में चारों तरफ कुछ कट से लग जाते हैं, उसमें भी काफ़ी अच्छा फ़ायदा करती है। और बवासीर के लिए ये काफ़ी अच्छी औषधि है, इसका प्रयोग आपको ज़रूर करना चाहिए। बादी बवासीर में बड़े हुए जो कठोर मस्से होते हैं वे इसके प्रयोग से सूख जाते हैं और इससे जो है थोड़ा दस्त आने की थोड़ा वो होता है कि कुछ लोगों को इससे दस्त आते हैं और ये पेट को साफ़ रखती है। इसमें कुछ ऐसे भी जो इस्तेमाल ये चीज़ें की गई हैं, जैसे इसमें कहरवा पिष्टी है, दमुले ख्वायन है, ये जो औषधियाँ इसमें इस्तेमाल की गई है, दमुले ख्वायन विशेष रूप से जो रक्त को शुद्ध करने के लिए प्रयोग की जाती है। और ये जो मैं आपको औषधियाँ यहाँ पर बता रहा हूँ, इनके बारे में आपको अलग-अलग पूरी वीडियो आपको मिलेंगी इसी चैनल पर। इन सब के जो जड़ी बूटियाँ होती हैं उन सब के पूरा परिचय और उनके गुण और उपयोग सभी इस चैनल पर आपको उनकी वीडियो मिल जाएगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो इसके और जो इसके गुणों की बात करें तो ये वायुनाशक होती है और ये रक्त शोधक भी होती है। जैसा कि मैंने अभी बताया, इसमें जो इस्तेमाल किया गया है दम्मुले ख्वायन, ये रक्त शोधक होता है और काफ़ी अच्छा रक्त शोधक होता है, जो कि ब्लड में जो भी अशुद्धियाँ होती हैं उसको निकाल फेंकता है। इसके कारण ये जो भी शरीर में इसके कारण रोग पैदा हुए हैं उन सभी में ये काम करता है। इसके साथ साथ इसका प्रयोग आपको लगातार अगर आप दो तीन महीना करते हैं तो ये आपकी जो बवासीर की समस्या है उसको बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देता है। इसके साथ और भी आती है, एक अम्बेबी का टैबलेट भी आती है जो कि अम्बेबियास में प्रयोग की जाती है, वो भी इसके साथ ले सकते हैं, जो पेट रोगों में भी काम करती है। इसके साथ साथ इसमें और जो कब्ज के लिए अगर आप अलग से लेना चाहते हैं, अगर आपको ज़्यादा कब्ज रहता है तो भी आप इसके लिए अलग से कोई औषधि ले सकते हैं। ये अनुपान वेद से अलग अलग औषधियों के साथ प्रयोग की जा सकती है। अगर इसकी मात्रा की बात करें तो एक से दो टैबलेट इसको दिन में दो से तीन बार लेना होता है। दो बार तो आपको लेना ही चाहिए, लेकिन अगर आपको रोग ज़्यादा है या लंबे समय से है तो आपको इसको तीन बार लेना चाहिए। इस औषधि का प्रयोग आप मट्ठे के साथ कर सकते हैं। दिन में दो तीन बार ले सकते हैं, चार बार भी इसको ले सकते हैं, ये रोग के अनुसार अलग अलग होता है। और मट्ठे के साथ इसको ले सकते हैं या फिर आप ठंडे पानी के साथ इसको ले सकते हैं, या आपको सुबह शाम लेनी है, दोपहर में भी ले सकते हैं। ये आप अपने वैद्य से सलाह कर लीजिएगा और डॉक्टर से इससे संपर्क करके आप इसका प्रयोग कर पाएंगे। इसका और भी और एक महत्वपूर्ण जो प्रयोग है वो रक्त शोधक के लिए है और पेट से संबंधित रोगों के लिए भी ये काम करता है। तो उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। इस जानकारी को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। ऐसी और जानकारी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए। आपके लाइक से ही हमें प्रेरणा मिलती है कि हम आगे भी ऐसी ही और भी अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आते रहें। आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी और भी अच्छी अच्छी जानकारी आपको देते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।